लोवन दोस्तों तो अभी दो पहर का सामय हो रहा है और करीब दो बजने वाला है और इस टाइम खाना बन रहा है कि काजल थोड़ा सा बिमार थी जाके ठीक हुई है तो खाना बना रही है फोटा-फोटा पर देख सकते हैं अभी बन रहा है अंडा कड़ी जो की बहुत ही टेश्टी देखने में ही लग रहा है आप सबको अभी जॉस्ट पाली डाली है इससे पहले फ्राई हुआ था तब देखे हो था तो और भी टेश्टी लगता है अगर देखना है तो हमारे फेस्बूक पेज लिंक डिस्क्रिप्शन में उसमें दिखा देंगे यहां पर है धनिया पत्ता और यहां पर है सब्जी और वहां पर चावल बन चुका है पहले हम लोगों ने खिचरी बना के खाली है कि आज था सेटर्डे सेटर्डे की दिन खिचरी ज्यादा बैस्ट होता है और सुबह दूर होने माला है निव फर में जाएंगे तो बहुत अच्छे से बनाएंगे उस्टेम काजल यह मिस करेगी कितना अच्छा बैठ के बनाती थी यहां खड़ा होते होते कमर में दर्द हो जा रहा ना तो चलिए इस व्लोग को यहां से कंटीनू कर दोस्तों अभी मौसम बह तो अभी पूरा बादल भी आगे ने तो धूब भी खत्म हो गया बहुत ही अच्छा लगड़ा बुंदे पढ़ने लगड़ा बारिस आएगा तो दोस्तों गूड मॉर्णिंग और अभी सुब का टाइम हो रहे है करिब साथ बज रहे हैं और काजल रो जारे रो जारे रो जारे बारिस आपन तो अबस तो आरा है पर यह थी बेंग की तो अवस में जाथी अचानक से उठी रहा था मैं कूलर पंद कर तब तक इसका वाज थोड़ा हुआ लांजी सुना ने कज़ों काजल का दाता है कि छोटी-छोटी चीजों में तुप से भूल-भूल-भूल कर आपने लगते देखिए और आभी सब्जी बन रहा है मुली और तोरी का क्या हुआ बेटा रियो सुवह सुवह मेरे कान में पानी डाल दे थी मान सी किसके कहने पर डाली थी बताओ इतना बड़ा साजीश कर दोना लोग साजीश करके काने पानी डाल दे एव गलास हाट अधर का दातमा खड़ा गया तो यह गली यह दर सदस रहाए का मूटे अज़ाना अज़ाना कम कज़ा काई रहतर हम तो सौरियों बोलनिया इसे ही डड़ाते है तो मतलब कभी कभी ड़ा दी एक बार तो हर बर कभ ड़ाया है बता है अधर जूगी तूट रहा था जूगी अप सोची कितने साल पहले उसमे तो दोस्तों काजल को भी कहीं जाना है इस वेसे जली जली से अपना है तो सिरेस्ट कर रहे हैं केहरी की पूरा ज़र जाए मेरा बाद संधा इसलीए को बहार म सविज जो अब यह ओता है खुद के पधर कुल हाधी मर जाना को गुद रहां तो यहुए है तो नहीं दो फूर दो अर्चाए वाल चुला आपर छोलाई पर छोला निकलता तरह बहले आप तो इसमें क्या कर सकता हम कि मेरे को दिखा के चला रही हो बहल देख लिजे बाप एक अगोट डार्क पुरा लेप्स्टिक लगा लेती है वाहती है कितना अच्छा लागता है कहा जाना है वैसे आपको रिल बनाना है और तहीं जाना दिए और में को परकेश्टेट करें पुरा गॉर्मी सभी एज गई अब मैं करूंगी तो फिछा के सिदा कर देजिए हो गया है यह इतना मस्ता लागता रुके जाना रहा हुआ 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 और फिर मानसी बेटा खेल रही है क्या वा बेटा कुछ नहीं कॉप से खेल रही है इसको उपा चड़ा लिए को हुआ है रहा दाना कदल जौन बात उनों निकोल दे हम कहां से लिया हम टॉकली महरार हो जब हमार तुम कहा करें बता बाबाबा तो को उपा भी आया हुआ को हुआ पारी शंडे संडे संडे खूसी देखे वा घ्लो एक देवी जी रहे दी थोड़ा सा गॉलां और तो प्रहते हम दो लिए हुआ को हम अदरो तो कोंधी क्लान जलो के पूल यह वाल है कर गार विश्या क्या श्या आटना है अक्ति है पहला है कॉट यह नहीं था अधाये समय चाहेंगा आलू भी लेलो तबी आगा है मार्केट करने हम लोग सब्जी सब्जी लेने भीन्डी ले लेका जला पकॉडियों को अच्छा लागला आगा पकॉडियों प्रेस राहे लाएक तूर के तुरांत बनाने हैं तब पकॉडियों ना हूँ यौग लेका लाओ लेका तो चली ले लेते हैं तो फंट वाइनली बहुत दिनों बाद हम लोगों ने एक रैसीपी वीडियो बनाने के लिए सोचा है सब से पहले आम बता दे जो लोग ना वेज नहीं खाते हैं वो लोग वीडियो का Hagina ata उनके लिए बहुत के छोटी वा ली मचली आज बनाने वाले आपकेटस ने बार्ख तब एक सकतें हैं अपनों कि अपने मेल के आगए मिन कर आ रू थेरे मचली या पर मैने रख देख सकते हैं यह वाला मचली आज में बनाऊंगे छोटी वाला बस खाली सिदरी और कोई भी मचली इसमें नहीं है तो चलिए इसको साफ कर ले तो अभी दोस्तों काजल मचली धो लिए देख सकते हैं यहां पर मचली धो के लाके रख दिये और आज अलग तरीके से बनाऊंगे उसमें दो आलू एड करूंगी तो आज मचली बनेगा कुछ अलग तरीके और करीब हमें लग रहा है कि डेड़ साल या दो साल बाद हम लोग छोटी वाली मचली लाए हैं और इसका रेसिपी भी दे रहें कि बहुत दिनों बाद मेरे को यादे पिछले बर साथ या उस अगले बर साथ में हम लोग एक बार लाये थे तो बनाये थे न तो आप सब बने रहे हमारे साथ और देखिए कैसे बनाते हम लोग छोटी वाले मचली को क्या हूँ लाला उसको ठाख रिचिए और यहां पर देखिए मैं मसाला को बस सरसो लसुन मिर्चा है तो इसको पीस लेती हूँ और आलू डालके न हमको मचली बहुत देश्टी लगता है तो पता ना यह तो मैंने भी नहीं देखा है आ आप इतना कश्ट मत कीजिए मम्मी बना लेगी तो दोस्तों अभी देख सकते हैं मचली में जो है आलू कट करके काजने डाल दिया है उसको पहले छील ली थी उसके बाद से कट करके डाली है और इधर है मसाला जो कि अभी मसाला एड करेंगी अभी खाली जीरा में डाल रह अब कोपर शेड करूँगी चले यह देखिए मसाला को मैंने पीस लिया इसको भी डाल देते हैं वाव कितना टेस्टी खर्षबाव था और अब यह मसाला मैंने ने कुछ मसाला करें इसके लाए तो खतम हो गया था अब भूदी ले था और जीरा खतम ही होने वाला कालीवे चले अब चले चले हो इसको मिक्स कर देती हूं और पानी देख रहा है इसको हमको दूसरे फ्लेट में निकाल कमिक्स करना चाहिए तो पर चली ए चोड़ देते हैं और मिक्स करके और इसका न तड़का लगाएंगे बस सुखा मिलचा रहेगा और सरसो और कुछ नहीं तो दोस्तों भी मश्री डाल दिये काजली में देख सकते हैं उस्ते पहले सर्सों का तड़का दिया गया था और काती अस्था दिख रहा है देख लेख दो पुआ जीए इसको अर पाख देख रहा है देख देख लेख अपने दो इसको अब नहीं चलाएंगे चुछेंगे ल तो अभी दोस्तों देखिए अभी पूरा तरा स्मेश पका लेकर पक्राइब और मच्छड बहुत ज्यादा लग रहा हालत खराब हो गया तो इसको उलाद पुलाद नहीं करना है मच्छिला डूला के इसको पकाना है न है कि अधिया देख सकते हैं मच्छली का लूप कितना ही तो फाइलली दोस्तों देख सकते हैं बन चुका है मच्छी और अभी देखा रही एक आले तो आप सब बताएं कमेंट में कैसा हुआ इसको वैसे तो और टाइट करना चीए जलाना चीए अब नच्वाइस होता है तो जूरो बना दूंग नहीं तेस्टें वह से मैं तो खाताने तो जब खाना है तो काजल समझे कैसे खाना इनको बकित आप सब टेस्ट बताएंगा कैसा लग रहा है देखने में चाहिए जूरे को देखने में ना हम लाका नो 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 आई टोंट वांट इट थांक यू मैम तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में और आप सबने देख लिया हमारा छोटी वाले मचली का रेसिपी कमेंट में जरूर बताएगा बाकि मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में तब तक लिए जाएं दोस्तों टेक केर बाबाए